माइनिंग इंजीनियरिंग ऐसी मजेदार वीडियो हिंदी में सुनना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। माइनिंग इंजीनियरिंग में प्रवेश पाने के लिए मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री से बारहवीं पास होना चाहिए। इसमें करियर बनाने के लिए माइनिंग से बीटेक, बीए और बीएससी में अप्लाई कर सकते हैं। आईआई तहत भी इस पाठ्यक्रम में प्रवेश पाया जा सकता है। माइनिंग इंजीनियरिंग में कोर्स की बेसिक जानकारी के साथ उसकी व्यवहारिक ट्रेनिंग भी दी जाती है। माइनिंग के विभिन्न पहलुओं, इंजीनियरिंग, धातु निष्कर्षण और भूगर्भ विज्ञान के बारे में भी बताया जाता है। साथ ही drilling, blasting, mine cost engineering, अयस्क रिजर्व विश्लेषण, ऑपरेशन विश्लेषण, mine ventilation, mine planning, mine safety, rock mechanics, computer application, industrial management के बारे में शिक्षा दी जाती है। मुख्यतः इसके पाठ्यक्रम के तहत खनिज पदार्थों की संभावनाओं का पता लगाना, उनके नमूने एकत्रित करना, भूमिगत तथा भूतल खदानों का विस्तार और विकास करना, खनिजों को परिष्कृत करना आदि के बारे में जानकारी प्रदान की जाती है। आज के दौर में जब देश में ईंधन की खपत लगातार बढ़ रही है, खनन उद्योग के विकास के लिए इस तरह की जानकारी आवश्यक हो जाती है। माइन मुख्यतः दो तरह की होती है, अंडरग्राउंड माइन और open pit mine. Underground mine में ही मिनरल मिलते हैं, जिन्हें माइनिंग के द्वारा निकाला जाता है। अंडरग्राउंड माइन के द्वारा सोने और कोयले को निकाला जाता है, वहीं ओपन पिट माइनिंग द्वारा आयरन और लाइमस्टोन, मैग्नीज आदि को निकाला जाता है। Steel Authority of India Limited, Coal India Limited, IPCL, Neyveli Lignite Corporation, Uranium Corporation of India, IBP Limited में जॉब की बेहतर संभावनाएं हैं। इसके अलावा आप रिसर्च और पढ़ाने के क्षेत्र में भी अवसर तलाश सकते हैं। इस कोर्स को करने के बाद ऑपरेशन, इंजीनियरिंग, सेल्स और मैनेजमेंट में नौकरी की खासी संभावनाएं बनती हैं। Manager, mining manager, mine ventilation engineer, operation manager, mining investment analyst, petroleum engineer जैसे पदों पर बेहतर पैकेज की नौकरी मिल जाती है। इस तरह ये भाग समाप्त होता है।